कतर में मेरा कफील चोरी का केस लगा दिया है तो क्या मैं सऊदी अरब जा सकता हूँ? अभी मैं इंडिया में हूँ। भाई, मेरे पास कतर का आईडी है और मैं घर आया था। घर आने के बाद सऊदी से मुझे वीज़ा मिला। जब मैं मेडिकल गया गम का अनफिट हो गया। अब मैं कतर जाना चाहता हूँ। मेरा आईडी का डेट है, क्या कोई मुश्किल होगा आगे? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ aslam alam और आप देख रहे हैं gulf xpert. दोस्तों, मैंने आप लोगों के सामने में भी दो सवाल को दिखाया है, दोनों सवाल आप लोगों ने सुन लिया। आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जवाब भी सुन करके जाएं। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो लाइक करके आगे ज़रूर शेयर करें। आप लोगों को यहाँ पर पहला कमेंट नज़र आ रहा होगा जिसमें एक भाई ने पूछा है कि उसके कफील ने उसके ऊपर में चोरी का केस लगा दिया है, तो वो ये पूछना चाहते हैं कि वो सऊदी अरब जा सकते हैं या नहीं जा सकते हैं। फिलहाल वो भाई अभी इंडिया में है। इस भाई के सवाल पूछने से ये मालूम पड़ रहा है कि हो सकता है कि जब ये भाई कतर से इंडिया चला गया तो उसके बाद में कफील ने पीछे से चोरी का केस इसके ऊपर में लगा दिया। तो अब ये भाई मुझसे पूछना चाह रहे हैं कि अगर ये सऊदी अरब जाना चाहते हैं तो इनका वीज़ा सऊदी अरब में निकलेगा या नहीं निकलेगा। तो दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा कि अगर आपका केस जो है नॉर्मल होगा तो आपका वीज़ा सऊदी अरब में निकल जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन इसके लिए आपको जो है पहले ट्राई करना होगा। अगर किसी तरह कोई दिक्कत और प्रॉब्लम होगा तो आपका वीज़ा इशू नहीं होगा, लेकिन मेरे ख्याल से आपका वीज़ा निकल जाना चाहिए। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा, वो ये कि आपके कफील ने कतर में जो आपके खिलाफ चोरी का केस दर्ज करवाया है तो वो केस किस तरह का है। अगर आप यहाँ पर ये सोच रहे हैं कि हो सकता है कि जैसे कफील ने मेरे खिलाफ में चोरी का केस दर्ज करवाया है तो इससे जो है मेरा पूरा गल्फ को ब्लॉक कर दिया होगा, तो दोस्तों इस बात का जो है पॉसिबिलिटी यहाँ पर बहुत कम है। मेरे कहने का मतलब यह है कि बहुत ज़्यादा चांस है कि आप कतर के अलावा दूसरी कंट्री जा सकते हैं, क्योंकि पूरे गल्फ कंट्री को ब्लॉक करने के लिए आपके कफील के पास में कोई बड़ा रीज़न होना चाहिए, कोई बड़ी सबूत होना चाहिए, उसके बाद ही ये कुछ कर सकता है। नॉर्मल वो अगर अपनी तरफ से कुछ करना चाहे तो छोटा मोटा केस दर्ज करवा सकता है, इसे ज़्यादा नहीं करवा सकता है। तो मेरे ख्याल से आप कतर के अलावा बाकी दूसरी कंट्री में जा सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा कि कुछ लोग होते हैं जो कि कंपनी से बहुत बड़ा फ्रॉड करके जाते हैं। जैसे कि इसको मैं एग्जांपल के साथ आप लोगों को समझाना चाहता हूँ, वो ये कि मान लीजिए कोई आदमी अपनी कंपनी के साथ में फ्रॉड करके अपनी कंपनी का जो है पैसा लाखों रियाल लेकर के वो भाग जाता है चोरी करके, या वो किसी भी तरह से फ्रॉड करके इतना पैसा लेकर के भाग जाता है, तो उसके खिलाफ जो केस दर्ज होगा वो जो है बड़ा केस दर्ज होगा और ऐसे लोगों को पूरे गल्फ कंट्री का ब्लॉक लग सकता है। जबकि आज के दूसरे सवाल में यहाँ पर आप लोगों को स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा इस भाई का कहना यह है कि इसके पास में कतर का आईडी है। ये भाई जब छुट्टी में घर आए तो इनको सऊदी अरब से वीज़ा मिल गया। सऊदी अरब का वीज़ा इशू होने से पहले पहले मेडिकल करवाना पड़ता है। तो जब ये भाई मेडिकल में जाते हैं तो ये मेडिकल में अनफिट हो जाते हैं। तो ये सोच रहे थे कि मेरे पास कतर का आईडी है ही है, मैं सऊदी अरब के वीज़ा के लिए मेडिकल फेल हो चुका हूँ, तो अब ऐसा करता हूँ कि मैं कतर जाने के प्लान कर रहा हूँ। तो इस भाई का पूछना है कि मैं कतर जा सकता हूँ या नहीं। तो जी बिल्कुल आप कतर जा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आपने यहाँ पर यह भी बताया है कि आपके आईडी में भी डेट बाकी है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं, आप जा सकते हैं। अगर आपको छः महीना नहीं हुआ है तो आप जो है बिना किसी रोक टोक के जा सकते हैं। अगर आपको छः महीना हो गया है तो कंपनी की तरफ से आपको एक एंट्री परमिट इशू करवाना होगा, जिसका चार्ज 500 रियाल आता है। 500 रियाल चार्ज पे करने के बाद में आपको एंट्री परमिट मिल जाएगा। उस एंट्री परमिट के बेस पर आप जा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। इस भाई को जो यहाँ पर डाउट हो रहा है वो डाउट ये हो रहा है कि इसने मेडिकल किया था सऊदी अरब जाने के लिए, लेकिन मेडिकल अनफिट हो गया। अब यहाँ पर इस भाई को ये डर हो रहा है कि मेडिकल का रिजल्ट जो है सिस्टम में चला गया है, तो कहीं ऐसा ना हो कि हम कतर के लिए भी डिसक्वालीफाई हो जाएं। तो दोस्तों ऐसी कोई बात नहीं है, आप कतर जा सकते हैं क्योंकि आपके पास में कतर का आईडी ऑलरेडी पहले से है, तो आप जा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। दोस्तों ये वीडियो अगर आप लोगों को इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक करके आगे ज़रूर शेयर करें। कतर के बारे में रोज़ाना इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल के साथ में जुड़े रहें। वीडियो को आगे ज़रूर शेयर करें। बहुत बहुत शुक्रिया।